हाय गाइस, स्वागत है आपका एक और ब्रांड न्यू वीडियो में, जिसमें आपसे GK के 10 वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे जाएंगे। आपके बहुत ही काम के सवाल रहेंगे, तो बने रहिए वीडियो के साथ। सबसे पहले रूल्स बता देता हूँ। पहले तीन क्वेश्चन रहेंगे इजी लेवल के, बाद के तीन क्वेश्चन रहेंगे मीडियम लेवल के और लास्ट के चार क्वेश्चन रहेंगे टफ लेवल के। पाँच सेकंड आपके पास रहेंगे और आपको कमेंट करके बताना है जवाब, और लास्ट में आपको बताना है कि आपने टोटल कितने जवाब सही दिए। तो क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के करंट चीफ मिनिस्टर कौन है? A Vasundhara Raje, B Arvind Kejriwal, Sachin Pilot या अशोक गहलोत। पाँच सेकंड। कितने लोग राजस्थान से, कमेंट करके बताना। सही जवाब है कांग्रेस सरकार के अशोक गहलोत। इससे पहले बीजेपी सरकार की वसुंधरा राजे थी। अगला सवाल है, भारत में सबसे ज़्यादा कौन सी क्रॉप बोई जाती है? ए राइस चावल, बी वीट, वीट मतलब गेहूं, सी शुगर केन गन्ना, या डी मेज, मेज मतलब मक्का। पाँच सेकंड है, ज़्यादा समय चाहिए तो वीडियो को पॉज कर देना, सबको पता होगा ये तो। सही जवाब है सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन इंडिया में होता है राइस मतलब चावल का। आपसे मैं एक और रिक्वेस्ट करूंगा, मानना है ना मानना आपके ऊपर है, आप व्हाट्सएप पर ये वीडियो शेयर कीजिए अपने एक दोस्त को, सिर्फ एक दोस्त को ही करना है, और उसको चैलेंज कीजिए कि आपसे ज़्यादा सही उत्तर दे के बताए, मज़ा आएगा। अगला सवाल है, भारत के करेंसी नोट्स किस सिटी में छपते हैं? अभी तीन क्वेश्चन तक इजी आ रहे हैं, बाद में मीडियम लेवल के आएंगे। न्यू दिल्ली, नासिक, नागपुर या मुंबई। सही जवाब है बी नासिक। अब है चौथा क्वेश्चन, अब है लेवल टू की बारी, मीडियम लेवल, और आपको लग रहा है ये इजी क्वेश्चन आ रहे हैं तो रुक जाइए, जो अगला लेवल है वो आपके लिए। तानसेन सम्मान किस राज्य सरकार द्वारा दिया जाता है? ए बिहार, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश या महाराष्ट्र। तानसेन सम्मान म्यूजिकल आर्टिस्ट को दिया जाता है। सही जवाब है मध्य प्रदेश में। तानसेन संगीत समारोह के नाम से ग्वालियर डिस्ट्रिक्ट मध्य प्रदेश में ये समारोह होता है चार दिन का, जिसमें आर्टिस्ट, म्यूजिक आर्टिस्ट को सम्मान किया जाता है। पांचवा सवाल है, मैकमोहन रेखा किन दो देशों को विभाजित करती है? India Pakistan, India China, Pakistan China या इंडिया भूटान। सबसे सिंपल क्वेश्चन है। सही जवाब है मैकमोहन लाइन इंडिया और चाइना के लिए, और रेड क्लिफ लाइन करती है इंडिया और पाकिस्तान को। अगला सवाल, इंटरनेशनल टी डे कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस। चार ऑप्शन है आपके पास, थोड़ा सा मुश्किल सवाल है।
सही जवाब है बी 21 मई। अब है लेवल थ्री की बारी। लेवल वन और टू में आपने टोटल मिला के छः में से कितने आंसर सही दिए कमेंट करके बताना। और अब सातवां क्वेश्चन है, ब्लैक होल ट्रेजेडी कहाँ हुई थी? चेन्नई, न्यूयॉर्क, कोलकाता या जयपुर? वीडियो को पॉज कर सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह सेकंड ले सकते हैं। सही जवाब है सी कोलकाता में। इसके बारे में बताता हूँ। सत्रह सौ छप्पन में बंगाल के नवाब ने एक सौ छियालीस अंग्रेज बंदियों को एक छोटे से कमरे में बंद कर दिया था। फिर दो दिन के बाद उसे खोला गया तो ये पाया गया कि ओनली तेईस ही आदमी जिंदा बचे। तो इसे कहते हैं ब्लैक होल ट्रेजेडी। कितने लोगों को आपको पता था इसके बारे में, कमेंट करके बताना। और ये जो मैं कहता हूँ कि आप वीडियो को पॉज भी कर सकते हैं, तो इसका ये मतलब नहीं है कि आप वीडियो पॉज करके गूगल पे सर्च करने चल जाओ। होनेस्टी आपके ही ऊपर है। भारत में किसी राज्य के सबसे ज़्यादा समय तक मुख्यमंत्री कौन रहे? पी एस बादल, जयललिता, ज्योति बसु या भजन लाल? अगर अब तक ये आप वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो में एक लाइक तो ज़रूर बनता ही है। सही जवाब है सी ज्योति बसु। ज्योति बसु वेस्ट बंगाल के मुख्यमंत्री रहे थे 1977 से लेकर 2000 तक, जो कि अभी तक सबसे ज़्यादा समय तक रहने वाले मुख्यमंत्री हैं। नाइन क्वेश्चन है, अकबर ने दीन ए इलाही धर्म की स्थापना किस वर्ष की थी? ए पंद्रह सौ चौंसठ, बी पंद्रह सौ पचहत्तर, सी पंद्रह सौ उन्यासी या पंद्रह सौ बयासी। ऐसे क्वेश्चन एसएससी में भी पूछे जाते हैं। सही जवाब है डी पंद्रह सौ बयासी में। अकबर ने पंद्रह सौ बयासी में एक नए धर्म की स्थापना की थी, नाम है दीन इलाही। दीन इलाही का आम तौर पर मतलब भगवान का धर्म भी होता है। अब है दसवां और आखिरी सवाल, सबसे इंटरेस्टिंग। ऐसी कौन सी चीज़ है जिसे सुबह देखो तो हरी, दोपहर को काली, शाम को नीली और रात को सफ़ेद दिखाई देती है? ए बिल्ली की आंख, बी सल्फर, सी गोबर या डी मेंढक। इस क्वेश्चन में एक ट्विस्ट है, इस क्वेश्चन का जवाब एक ऑप्शन नहीं है, दो ऑप्शन है, डबल ऑप्शन आपको बताने हैं और इसके लिए आपको पाँच की जगह मिलेंगे दस सेकंड। आराम से सोचिए। ये सवाल दो मार्क्स का रहेगा। अगर एक ऑप्शन देते हैं सही तो एक मार्क्स, अगर दो तो दो मार्क्स। सही जवाब है ऑप्शन है बिल्ली की आंख और सी गोबर। बिल्ली की आंख आपने देखा होगा उसका रंग बदलता रहता है, वैसे कई जानवरों में ऐसा होता है लेकिन बिल्ली में ज़्यादा होता है। और सी गोबर, सुबह देखो तो हरा होता है, दोपहर को सूखने के बाद होता है काला, शाम को जलने के वक्त होता है नीला और रात को जलने के बाद होता है सफ़ेद। अब आपको कमेंट करके बताना है कि आपके ग्यारह में से कितने मार्क्स आए। नौ क्वेश्चन के नाइन मार्क्स और ये लास्ट वाले क्वेश्चन के दो मार्क्स। और इस वीडियो को आपको एक फ्रेंड को शेयर भी करना है व्हाट्सएप पर और उसको चैलेंज करना है कि आपसे ज़्यादा जवाब सही दे के बताए।